नमस्कार, मैं हूं सत्यपाल और आप देख रहे हैं CWB Hindi News. शक संवत 1945, विक्रम संवत 2080, आज भाद्रपद मास के शुक्ल पक्ष की तृतीया तिथि और दिन सोमवार है। तदनुसार अंग्रेजी तारीख 18 सितंबर सन 2023। वहीं आज यानी सोमवार को यानी 18 सितंबर को हरतालिका तीज का व्रत भी किया जाएगा। आइए सबसे पहले बढ़ते हैं दिन भर की सुर्खियों की तरफ। पावर स्प्रे पंप सेट खरीदने पर 50% सब्सिडी मिलेगी, किसानों का हुआ फायदा, बताएंगे पूरी अपडेट। Haryana में 1000 पीएन वैकेंसी का ऐलान, मौजूदा सफाई कर्मियों को मिलेगी ये बड़ी सुविधाएं। Haryana में किसानों को गाय के गोबर से बनी खाद पर मिलेगी सब्सिडी, डीएपी का बेहतर विकल्प होगी साबित। नो हिंसा के दूसरे केस में फंसे एमएलए मामन खान, दो दिन का और पुलिस रिमांड मिला, मोबाइल व लैपटॉप भी किए जब्त। Haryana में बीपीएल राशन कार्ड वालों की हुई मौज, गेहूं व चीनी के साथ Haryana सरकार ने गरीब परिवारों को सरसों का तेल बांटने का जारी किया नया आदेश। चरखी दादरी में जेजेपी की नव संकल्प रैली, अजय चौटाला का भाई अभय पर प्रहार, बोले हुए भूपेंद्र हुड्डा की गोद में बैठे। किसानों के खाते में पहुंचा 2022 फसल बीमा क्लेम का मुआवजा, प्रति एकड़ मिला इतना मुआवजा, बताएंगे पूरी अपडेट। पंजाब व Haryana हाईकोर्ट में आज नहीं होगा काम, वकील शंभूदत्त शर्मा के निधन के चलते बार एसोसिएशन ने लिया बड़ा फैसला। वकील शंभूदत्त शर्मा ब्राह्मण सभा के पूर्व अखिल भारतीय प्रधान और हाईकोर्ट के प्रेसिडेंट भी रह चुके हैं। आठवीं बार एशिया कप चैंपियन बना भारत, श्रीलंका को 10 विकेट से फाइनल में हराया, सिराज ने 21 रन देकर 6 विकेट लिए। और अब खबरें विस्तार से। चंडीगढ़ मौसम विभाग की ओर से संभावना जताई गई है कि Haryana में 18 सितंबर तक बरसात की संभावना बनी हुई है। इसके तीन दिन ब्रेक के बाद फिर से बारिश का एक नया दौर शुरू होगा। हालांकि सितंबर में अभी तक मानसून कोई खास मेहरबान नहीं दिखाई दिया है। एक सितंबर से लेकर अभी तक सूबे में सामान्य से 70 परसेंट कम बारिश रिकॉर्ड की गई है। Haryana में 24 घंटे में सबसे अधिक बारिश महेंद्रगढ़ जिले में दर्ज की गई है। यहाँ बयासी दशमलव पाँच एम एम बारिश रिकॉर्ड की गई है। इसके अलावा सोनीपत, रोहतक, गुरुग्राम जिलों में भी बारिश होने की वजह से जगह जगह जलभराव की स्थिति देखी गई है। इस वक्त बाजरा की फसल मंडियों में आने लगी है। बरसात के कारण बाजरा की फसल भी प्रभावित हो सकती है। फसलों के उत्तम उत्पादन के लिए आधुनिक कृषि यंत्रों का महत्वपूर्ण योगदान हो रहा है। खेती में पोषक तत्वों और कीटनाशकों के छिड़काव के लिए स्प्रेयर कृषि यंत्र बड़े समय और लागत से बचाने में किसानों की मदद करते हैं। Haryana सरकार द्वारा battery operated spray pump set पर 50 परसेंट तक अनुदान प्रदान करने के माध्यम से किसानों को यह सुनहरा अवसर मिल रहा है। इस योजना का लाभ पाने के लिए किसानों को कुरुक्षेत्र, पानीपत, रोहतक, सोनीपत, सिरसा, अंबाला, यमुनानगर, फतेहाबाद, हिसार, जींद, करनाल और कैथल जिले में रहने वाले इस योजना का लाभ उठा सकते हैं। इन जिलों में battery operated spray pump set की योजना में आवेदन करने का मौका दिया गया है।
Haryana के चरखी दादरी में जननायक जनता पार्टी यानी जजपा की भिवानी महेंद्रगढ़ लोकसभा क्षेत्र के कार्यकर्ताओं की रैली में अनाज मंडी में लोगों की भीड़ उमड़ी। बाढ़ड़ा विधायक नैना चौटाला के साथ पार्टी के संस्थापक अध्यक्ष डॉक्टर अजय सिंह चौटाला के साथ डिप्टी सीएम दुष्यंत चौटाला और जजपा के प्रदेश अध्यक्ष सरदार निशान सिंह मंच पर पहुंचे। अजय चौटाला ने रैली में अपने भाई एवं इनेलो विधायक अभय सिंह चौटाला पर कटाक्ष करते हुए कहा कि वे कहते थे कि पिचहत्तर पार के नारों को यमुना पार पहुंचाएंगे, वे उन्हीं की झोली में जा बैठे हैं। उन्होंने कहा कि चौधरी ओम प्रकाश चौटाला व इनेलो ने सारी उम्र भूपेंद्र सिंह हुड्डा का विरोध करने का काम किया। उन्होंने कहा कि आज भूपेंद्र सिंह हुड्डा किसानों के हमदर्द बनने की बात करते हैं, लेकिन सबसे ज्यादा लूटने का काम किया तो वो कांग्रेस व भूपेंद्र हुड्डा ने किया, जिन्होंने किसानों की जमीन को औने पौने दामों में खरीद कर रिलायंस कंपनी के लोगों को देने का काम किया। डॉक्टर अजय सिंह चौटाला ने कांग्रेस पर हमला बोलते हुए कहा कि वे लोग कहते हैं कि हम गैस सिलेंडर को तीन सौ करने का काम करेंगे, लेकिन जब उनका वक्त था तो उन्होंने कुछ नहीं किया। अजय चौटाला ने टीस जाहिर करते हुए कहा कि जब भी मौका मिलेगा तब बुढ़ापा पेंशन इक्यावन सौ रूपए कर देंगे। वहीं डिप्टी सीएम दुष्यंत चौटाला ने कहा कि चरखी दादरी में लघु सचिवालय का निर्माण कार्य तेजी से चल रहा है। उन्होंने साथ ही ये भी कहा कि सरकार ने एक सप्ताह पहले सौ एकड़ जमीन खरीदी है, जिसमें पुलिस लाइन और बस स्टैंड भी बनेगा। Haryana में प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी के जन्मदिन पर बीजेपी ने सेवा पखवाड़ा की शुरुआत कर दी है। पखवाड़े के पहले दिन Haryana बीजेपी अध्यक्ष ओम प्रकाश धनखड़ ने रक्तदान शिविर आयोजित कराए। धनखड़ ने कहा कि देश के प्रधान सेवक नरेंद्र मोदी ने व्यक्तिगत अवसरों को भी जनसेवा के अवसरों में बदलना सिखा दिया है। वहीं Haryana के मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर ने प्रधानमंत्री द्वारा अपने जन्मदिन पर विश्वकर्मा योजना शुरू करने पर आभार प्रकट किया। सीएम ने औद्योगिक श्रमिकों के बच्चों को दी जाने वाली छात्रवृत्ति में बढ़ोतरी करने की घोषणा की। वर्तमान में छात्रवृत्ति की राशि जो पांच हजार रूपए से शुरू होकर सोलह हजार रूपए तक जाती है, वह अब दस हजार रूपए से शुरू होकर इक्कीस हजार रूपए तक दी जाएगी। Haryana में आईएनडीआईए गठबंधन में आईएनएलडी के शामिल होने के आसार दिखने लगे हैं। 25 सितंबर की सम्मान दिवस रैली को लेकर आईएनएलडी और जेडीयू के चीफ राष्ट्रीय प्रवक्ता केसी त्यागी की मीटिंग ने इसके संकेत दिए हैं। पूर्व राज्यसभा सांसद केसी त्यागी ने स्पष्ट किया है कि इनेलो को हमने कभी भी आईएनडीआईए गठबंधन से बाहर नहीं माना है। इनेलो की अपनी एक बड़ी विश्वसनीयता है। Haryana में इनेलो एक बड़ी ताकत है। आईएनडीआईए गठबंधन में जितने भी दल शामिल हैं, लगभग सभी ने चौधरी देवीलाल के नेतृत्व में काम किया है। केसी त्यागी ने कहा है कि पहले गैर कांग्रेसवाद और अब गैर भाजपावाद की नींव रखने वाली जमीन का नाम Haryana है। 25 सितंबर को सम्मान दिवस रैली पर गठबंधन के लगभग सभी लोगों को निमंत्रण दिया गया है। त्यागी ने कहा कि इनेलो ने निमंत्रण देने में कोई राजनीतिक छुआछूत नहीं बरती है। इसमें सोनिया गांधी और मल्लिकार्जुन खड़गे को भी निमंत्रण दिया गया है। भाजपा जैसे मजबूत और ताकतवर पार्टी को अगर हराना है तो उतने ही बड़े दिल से और साथ ही उतना ही बड़ा गठबंधन हमें बनाना पड़ेगा। Haryana में इनेलो, कांग्रेस और आपको इकट्ठा होना पड़ेगा। अभय सिंह चौटाला ने कहा कि कांग्रेस और अरविंद केजरीवाल से हमें कोई परहेज नहीं है। वे स्वयं केजरीवाल और कांग्रेस अध्यक्ष से बात करेंगे और उन्हें निजी तौर पर निमंत्रण देंगे। उसके बाद वो आएंगे या फिर नहीं आएंगे, ये उनका फैसला होगा। अगर कांग्रेस भूपेंद्र सिंह हुड्डा की जिम्मेदारी लगाएगी तो हम उनका भी स्वागत करेंगे। अभय सिंह चौटाला ने कहा कि भूपेंद्र सिंह हुड्डा ने बयान दिया है कि कांग्रेस Haryana की 10 की 10 लोकसभा सीटों को जीतने में सक्षम है। अगर ऐसा है तो पिछले लोकसभा चुनाव में कांग्रेस सभी सीटें क्यों हार गई? वहीं भूपेंद्र सिंह हुड्डा और दीपेंद्र हुड्डा यानी दोनों बाप बेटा लोकसभा चुनाव क्यों हार गए? भूपेंद्र सिंह हुड्डा को ऐसा बयान देने से पहले कांग्रेस हाईकमान से पूछना चाहिए था कि वो ऐसा बयान दें या नहीं। Haryana में किसानों के लिए एक अच्छी खबर सामने आई है। बता दें कि Haryana गौसेवा आयोग द्वारा तैयार खाद आईआईटी दिल्ली और पूसा अनुसंधान केंद्र के मानकों पर खरी उतरी है। केंद्रीय स्तर पर नीति आयोग ने अब प्रोम पर सब्सिडी देने की सिफारिश की है। यदि केंद्र सरकार सिफारिश मानती है तो किसानों को प्रोम खाद और सस्ती कीमत पर मिल सकेगी, जो डीएपी खाद का बेहतर विकल्प साबित हो सकती है। बता दें कि Haryana में खरीफ की फसल में दस हजार एकड़ से ज्यादा में किसानों ने प्रोम का प्रयोग किया है और इसके सकारात्मक परिणाम भी सामने आए हैं। प्रदेश में गौशाला की संख्या का आंकड़ा छह सौ अस्सी है और इनमें से प्रतिदिन 50 लाख किलोग्राम गोबर निकलता है। प्रदेश भर की गौशालाओं में 5 लाख से अधिक गोवंश हैं और इनके गोबर से रोजाना सत्तर हजार खाद के कट्टे तैयार किए जा सकते हैं। इस खाद का सबसे बड़ा फायदा यह होगा कि यह पूरी तरह से जैविक होगी, जो कि बीमारियों से बचाएगी। कश्मीर के अनंतनाग में 13 सितंबर को आतंकियों से मुठभेड़ में शहीद हुए 36 वर्षीय मेजर आशीष धोंचक के घर Haryana के सीएम मनोहर लाल खट्टर पहुंचे। सीएम पलवल से बाई एयर पानीपत सेक्टर तेरह सत्रह स्थित हेलीपैड पर पहुंचे। यहां गाड़ी के माध्यम से टीडीआई स्थित शहीद मेजर आशीष के नवनिर्मित आवास पर पहुंचकर परिजनों से दुख साझा किया। मनोहर लाल खट्टर ने कहा कि परिवार से मिलकर पता लगा कि मेजर आशीष बहुत ही बहादुर थे, उनका नाम अमर रहे, इसके लिए समाज के साथ मिलकर प्रयास करेंगे। परिवार के साथ मेरी संवेदनाएं हैं। ये बहुत विषम परिस्थिति है क्योंकि परिवार में वे तीन बहनों के इकलौते भाई थे। उनकी दो साल की बेटी है। उनकी पत्नी और बेटी के भविष्य के लिए सरकारी प्रक्रिया के अनुसार अधिकतम सहयोग किया जाएगा। पचास लाख रुपए की राशि शहीद के परिवार को दी जाती है। इसके अलावा उनकी पत्नी को शैक्षणिक योग्यता के अनुसार सरकारी नौकरी दी जाएगी। उनका नाम अमर रखने के लिए पार्क, स्कूल, मार्ग इत्यादि का नाम रखने के प्रस्ताव पर विचार किया जाएगा। वहीं पच्चीस साल की उम्र में दो हजार बारह में भारतीय सेना में बतौर लेफ्टिनेंट भर्ती हुए थे। इसके बाद वो भटिंडा, बारामूला और मेरठ में तैनात रहे। साल दो हजार अठारह में प्रमोट होकर मेजर बन गए। ढाई साल पहले उन्हें मेरठ से राजौरी में पोस्टिंग मिली। बता दें कि मेजर आशीष उन्नीस राष्ट्रीय राइफल्स के सिख लाइट इन्फेंट्री में शामिल थे। उन्हें राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने पंद्रह अगस्त को सेना मेडल दिया था। Haryana के पूर्व गृह मंत्री और कांग्रेसी नेता सुभाष बत्रा ने नो हिंसा को लेकर भाजपा को घेरा। उन्होंने कहा कि बीजेपी के नेता, मंत्री और सांसद सभी बजरंग और गोरक्षा दल के मोनू मानेसर को पाक साफ बता रहे हैं। वे कांग्रेस के नेता विधायक मामन खान को आरोपी बता रहे हैं। भाजपा नेताओं द्वारा दिए जा रहे बयान शर्मनाक है। मोनू मानेसर के लॉरेंस गैंग में शामिल होने के सबूत पुलिस ने दिए हैं। वह बड़ा अपराधी है, जबकि भाजपा मोनू मानेसर को देवता बता रही है। उन्होंने कहा कि भाजपा प्रदेश अध्यक्ष ओम प्रकाश धनखड़ उसे पाक साफ बता रहे हैं, जबकि मोनू मानेसर एक अपराधी प्रवृत्ति का व्यक्ति है। वहीं मामन खान को गृह मंत्री अनिल विज और नूह का एसपी पहले ही दोषी करार दे चुके हैं। एसपी को सबूत मिले हैं तो कोर्ट में पेश करने चाहिए। दोषी साबित करना कोर्ट का काम है। Haryana के नो हिंसा के आरोपी कांग्रेस एमएलए मामन खान पर पुलिस का शिकंजा कस गया है। दो दिन का रिमांड पूरा होने पर पुलिस ने रविवार को मामन खान को ड्यूटी मजिस्ट्रेट की कोर्ट में पेश किया। पुलिस ने एक दूसरे केस का हवाला देते हुए कोर्ट से उनका फिर से रिमांड मांगा। कोर्ट ने दोनों पक्षों को सुनने के बाद विधायक मामन खान को फिर से दो दिन के पुलिस रिमांड पर भेज दिया। इसके बाद पुलिस उनको कड़ी सुरक्षा में अपने साथ ले गई। रिमांड के दौरान पुलिस ने एमएलए खान के मोबाइल और लैपटॉप को कब्जे में ले लिया है, जिससे मोबाइल पर बातचीत, चैटिंग और लैपटॉप के जरिए सोशल मीडिया एक्सेस की फोरेंसिक जाँच की जा रही है।
पंजाबी सिंगर सिद्धू मूसेवाला हत्याकांड के मुख्य आरोपी गैंगस्टर लॉरेंस की जेल से एक और वीडियो कॉल वायरल हुई है। हैरान करने वाली बात यह है कि लॉरेंस की वीडियो कॉल की दूसरी तरफ दिखने वाला व्यक्ति Haryana की nuh हिंसा का मुख्य आरोपी मोनू मानेसर है। इस वीडियो कॉल में एक और गैंगस्टर राजू बसोदी भी दिख रहा है, जो लॉरेंस के साथ बैठा हुआ है। गोरक्षा दल से जुड़ा हुआ मोनू मानेसर गैंगस्टर लॉरेंस के गैंग में शामिल होना चाहता था। उसके बाद दोनों के बीच वीडियो कॉल के जरिए बातचीत हो रही है। मोनू मानेसर की गैंगस्टर लॉरेंस ही नहीं बल्कि सिद्धू मूसेवाला हत्याकांड में वांटेड और भारत से फरार होकर अमेरिका में छिपे लॉरेंस के भाई अनमोल बिश्नोई से भी एनक्रिप्टेड ऐप के जरिए बातचीत होती थी। वायरल हुआ यह वीडियो कब का है, इसके बारे में पुलिस जानने की कोशिश कर रही है। लॉरेंस लंबे समय से जेल में है। वहीं राजू बसोदी को पुलिस 2020 में थाईलैंड से पकड़ कर लाई थी। वहीं मोनू मानेसर नासिर और जुनैद हत्याकांड में राजस्थान पुलिस की गिरफ्त में है। संदीप उर्फ काला जठेड़ी गैंग के जरिए राजू ने अपराध की दुनिया में कदम रखा था। उसके बाद यह लॉरेंस गैंग से जुड़ गया। लॉरेंस, संपत नेहरा, अनिल छिप्पी, अक्षय पालरा और नरेश सेठी जैसे खूंखार गैंगस्टर्स के साथ राजू के करीबी संबंध हैं, जो फिलहाल अलग अलग जेलों में बंद हैं। Haryana के मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर ने कहा है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के स्वच्छ भारत मिशन को सफल बनाने में सफाई कर्मियों ने अपनी अहम भूमिका निभाई है। सफाई कर्मियों के कल्याण के लिए राज्य सरकार ने कई नई योजनाएं शुरू की हैं। उन्होंने कहा कि सफाई कर्मी अपने बच्चों की शिक्षा पर विशेष ध्यान दें और उन्हें अच्छी शिक्षा देकर सफल बनाएं। पढ़ाई के रास्ते खुले हैं और आगे जो भी मदद होगी सरकार करेगी। उन्होंने कहा कि राज्य में अब तक लगभग दस हजार सफाई कर्मचारी ग्रामीण क्षेत्रों में काम कर रहे हैं और जल्द ही एक हजार नए सफाई कर्मियों की भर्ती की जाएगी। आप लोगों के सहयोग से नई व्यवस्था लागू करेंगे ताकि सफाई कर्मियों को काम में कोई असुविधा न हो। Haryana सरकार ने श्रमिकों की बेटियों के लिए एक महत्वपूर्ण पहल की है। उन्होंने पचास हजार रूपए का प्रावधान किया है, जिसके तहत इलेक्ट्रिक स्कूटी की खरीद पर यह सहायता राशि प्रदान की जाएगी। वहीं औद्योगिक श्रमिकों के लिए भी Haryana सरकार ने एक बड़ा कदम उठाया है। अब उन्हें साइकिल खरीदने के लिए तीन हजार रूपए की बजाय पांच हजार रूपए की राशि मिलेगी। अब महिला श्रमिकों को सिलाई मशीन खरीदने के लिए पैंतीस सौ रूपए की बजाय साढ़े चार हजार रूपए की राशि मिलेगी। वहीं क्रोनिक बीमारी से ग्रस्त श्रमिकों के लिए भी Haryana सरकार ने एक महत्वपूर्ण उपाय किया है। अब उन्हें मासिक आहार हेतु दो हजार रूपए प्रति माह मिलेंगे, जो उनकी सेहत को सुधारने में मदद करेगा। Haryana सरकार ने गरीब परिवारों को सरसों का तेल बांटने का नया आदेश जारी किया है। हालांकि सरकार का यह आदेश उन परिवारों के लिए एक बड़ा झटका है जो खुद को बीपीएल या फिर डबल ए वाई कार्ड श्रेणी में मानते हैं। निदेशालय ने कहा है कि अब चाहे आप बीपीएल या फिर double A Y ration card धारक हो, केवल उन परिवारों को चालीस रुपए में दो लीटर सरसों का तेल मिलेगा जिनकी सालाना आय एक लाख रुपए तक होगी। राज्य सरकार ने बीस रुपए प्रति लीटर की सीमा के साथ दो लीटर सरसों का तेल वितरित करने का निर्णय लिया है। फोर्टिफाइड सरसों का तेल केवल उन परिवारों को वितरित किया जाएगा जिनके परिवार पहचान पत्र में सत्यापित आय एक लाख रुपए तक होगी। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने पीएम विश्वकर्मा कौशल सम्मान योजना लॉन्च की है। इस योजना से 18 व्यवसायों से जुड़े लोगों को फायदा होगा। इसके लिए तेरह हजार करोड़ का आउटले यानी फंड बनाया जाएगा। हमारे यहाँ कहा गया है कि जो समस्त संसार की रचना और उससे जुड़े निर्माण कार्य करता है उसे विश्वकर्मा कहते हैं। हजारों साल से जो साथी बनाने के मूल रहे हैं वे विश्वकर्मा है। समाज के विकास में विश्वकर्मा साथियों का बड़ा योगदान है। उनके बिना रोजमर्रा की कल्पना भी मुश्किल है। हमारी जिंदगी में लोहार, दर्जी, जूते वालों की अहमियत कभी खत्म नहीं हो सकती। आज भी हम मटके और सुराही का पानी पीना पसंद करते हैं।
टेक्नोलॉजी कहीं भी पहुंच जाए, इनकी अहमियत हमेशा रहेगी। हमारी सरकार विश्वकर्मा भाइयों का सम्मान और सामर्थ्य बढ़ाने के लिए सहयोगी बनकर सामने आई है। विश्वकर्मा साथियों के लिए ट्रेनिंग टूल्स बहुत जरूरी है। ट्रेनिंग के दौरान भी आपको हर रोज पाँच सौ रूपए भत्ता सरकार की तरफ से दिया जाएगा। वहीं टूल किट के लिए पंद्रह हजार रूपए का वाउचर भी मिलेगा। मार्केटिंग में भी सरकार मदद करेगी। हमारे दो आग्रह हैं, सामान जीएसटी वाली दुकानों से खरीदें, वहीं दूसरा टूल्स इंडिया मेड ही खरीदें। प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी ने पीएम विश्वकर्मा कौशल योजना लॉन्च की और इस योजना से जिन 18 व्यवसाय वालों को फायदा होगा वो इस प्रकार से हैं। कारपेंटर यानी बढ़ई, नाव बनाने वाले, अस्त्र बनाने वाले, लोहार, ताला बनाने वाले यानी मरम्मतकार, हथौड़ा और टूलकिट निर्माता, सुनार, कुम्हार, मूर्तिकार, मोची, राजमिस्त्री, टोकरी यानी चटाई झाड़ बनाने वाले, पारंपरिक गुड़िया और खिलौना बनाने वाले, नाई, मालाकार, धोबी, दर्जी व मछली का जाल बनाने वाले। प्रधानमंत्री विश्वकर्मा कौशल सम्मान योजना पर वित्त वर्ष दो हजार तेईस चौबीस से दो हजार सत्ताईस अट्ठाईस तक तेरह हजार करोड़ रुपए खर्च किए जाएंगे। योजना के पहले चरण में कामगारों को पाँच प्रतिशत ब्याज दर से एक लाख रुपए का लोन मिलेगा। वहीं अगले चरण में यह रकम दो लाख रुपए कर दी जाएगी। योजना के अंतर्गत कारीगरों और शिल्पकारों को ट्रेनिंग भी दी जाएगी। Haryana के सिरसा जिले में किसानों के खाते में फसल का मुआवजा 16 सितंबर 2023 तक 60 फीसदी तक पहुंच चुका है। कुल दस हजार पाँच सौ उन्यासी किसानों ने फसल खराब होने के आवेदन जमा करवाए थे, जिनमें से छह हजार तीन सौ चालीस किसानों को तीन सौ बासठ दशमलव एक तीन करोड़ रुपए का मुआवजा जारी किया जा चुका है। बाकी किसानों को भी मुआवजा जारी कर दिया है। मुआवजा जारी करने में देरी के लिए agriculture insurance company of India यानी ए आई सी को जिम्मेदार बताया जा रहा है। कंपनी ने फसल कटाई प्रयोगों में अनेक आपत्तियां लगाई थी, जिससे मुआवजा वितरण में देरी हुई। हालांकि सरकार ने कंपनी को मुआवजा वितरण के निर्देश दिए हैं। सिरसा जिले में मार्च 2023 में हुई ओलावृष्टि और बारिश से किसानों की फसलों को काफी नुकसान पहुंचा था। गेहूं के अलावा सब्जियों की फसल की बात की जाए तो कई सब्जियां जैसे कि टमाटर, हरी मिर्च, भिंडी, चप्पन कद्दू इत्यादि फसलें भी बिल्कुल नष्ट हो गई थी। किसान सरकार से मुआवजे की मांग कर रहे थे। मुआवजा मिलने से किसानों को कुछ हद तक राहत जरूर मिलेगी। हालांकि किसानों का कहना है कि मुआवजा बहुत कम है। उनका कहना है कि उन्हें पूरी फसल की लागत का मुआवजा मिलना चाहिए। आज खबरों में बस इतना ही। देखते रहिए आपका अपना Haryana का सबसे बेहतरीन news channel CWB Hindi news. नमस्कार, आपका दिन शुभ रहे।